दोस्तों, अगर आप एक एमपी ऑनलाइन या फिर सीएससी संचालक हैं तो आप सभी को जानकारी होगी कि आपको अपने सीएससी या फिर एमपी ऑनलाइन सेंटर को GAM पोर्टल में रजिस्टर करना जरूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो यहाँ पर आपका जो पोर्टल है, आपकी जो आईडी है उसे बंद कर दी जाएगी। तो आप सभी लोगों को ये करवाना जरूरी है। और कैसे आपको GAM पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करना है, इसका कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप पूरा वॉच कीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कैसे आपको GAM मैप आईटी पोर्टल पर अपने एमपी ऑनलाइन या फिर अपने सीएससी का रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, अपने एमपी ऑनलाइन या फिर सीएससी का GAM पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको Search करना है GAM मैप आईटी। जैसे ही आप इसको Search करेंगे तो कुछ इस तरह का एप्लीकेशन आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। ध्यान रखना है कुछ इस तरह का यहाँ पर लोगो उसका डला हुआ है और यही एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना है। यहाँ पर आपको काफी सारे एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे, तो आपको कोई अदर एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना है। जैसे ही एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा, सिंपली यहाँ पर सबसे पहले आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आपका एप्लीकेशन यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा, इसको आप यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपसे लैंग्वेज पूछ रहा है, तो किस लैंग्वेज में आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, हिंदी या फिर इंग्लिश, तो कोई भी एक लैंग्वेज यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हो सकता है कि आपसे कुछ परमिशन यहाँ पर मांगे, तो यहाँ पर आपको सभी परमिशन में अलाउ कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं कर दे रहा हूँ वाइल यूजिंग द ऐप. उसके बाद यहाँ पर ये लोकेशन के लिए बोलेगा, तो आपको लोकेशन यहाँ पर इनेबल, इनेबल करके रखना है, तभी यहाँ पर आपका जो जियो टैगिंग का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो पाएगा। उसके बाद जैसे यहाँ पर आपका एप्लीकेशन ओपन होगा तो जो फर्स्ट इंटरफेस होगा कुछ इस तरह का आपके सामने आएगा, जहां पर आपसे लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है। तो अभी क्योंकि हमने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं किया है, तो यहाँ पर देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन दिख जाएगा क्रिएट एन अकाउंट। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होगा, उसके बाद यहाँ पर आप लॉगिन कर पाएंगे। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए क्रिएट एन अकाउंट का जो ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली इस ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। जिसके बाद यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको कुछ डिटेल्स फिल करना है, जैसे कि सबसे पहले आपसे पूछ रहा है रजिस्टर फॉर, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है सीएससी या फिर एमपी ऑनलाइन। अगर आपका एमपी ऑनलाइन है या फिर आपका सीएससी या फिर दोनों है, तो आप सभी को यहाँ पर सीएससी और एमपी ऑनलाइन वाला जो ऑप्शन है यही ऑप्शन यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखिए आपको अपना नाम फिल कर देना है। देन यहाँ पर एक ईमेल आईडी डाल देना है, एक मोबाइल नंबर डाल देना है। ध्यान रहे आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी एक्टिव वाला रखना है, क्योंकि उसमें आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर डिपार्टमेंट का ऑप्शन आपको दिया गया है, तो यहाँ पर आप कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर ऑटोमेटिक डीएसटी डला हुआ है। देन यहाँ पर नेक्स्ट पूछ रहा है सब डिपार्टमेंट, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एमपी एसईडीसी का ऑप्शन मिल जाएगा, एक ही ऑप्शन है, इसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए डेजिग्नेशन आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो यहाँ पर आपको कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना है। सिंपली यहाँ पर आपको अदर्स का एक ऑप्शन Search कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर देखिए अदर का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसको यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे और भी कोई भी ऑप्शन यहाँ पर आपको सेलेक्ट नहीं करना है। देन सबसे लास्ट में आपसे डिस्ट्रिक्ट पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है, किस जिले में आपका सीएससी या फिर एमपी ऑनलाइन आप रन करते हैं वो जिला यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पर आप सारी जानकारी फिल कर देंगे उसके बाद सबसे लास्ट में आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखिए यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ पर आपको सिंपली सबमिट की बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे इसको आप फाइनल सबमिट करते हैं तो यहाँ पर आपने जो मोबाइल नंबर डाला हुआ है उसमें आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालकर इसका वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लेना है। उस ओटीपी आप जैसे ही डालेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे वेरीफाई का बटन दिख रहा है, सिंपली इस बटन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने इस तरह से मैसेज आएगा, you have successfully registered for CSC और एमपी ऑनलाइन सर्वे। इसको आप यहाँ से ओके कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर ये सारा प्रोसेस आप कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ पर आपने जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है उसमें टेक्स्ट मैसेज में आपको एक आईडी और एक पासवर्ड दिया जाता है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मुझे एक मैसेज रिसीव हो गया है जहां पर मेरा यूजर नेम और पासवर्ड मुझे दिया गया है। यूजर नेम मेरा ईमेल आईडी रहता है और यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट किया जाता है। तो वो यूजर आईडी और पासवर्ड हमें यहाँ पर ले लेना है और जो हमने GAM पोर्टल है, जो हमारा एप्लीकेशन है, उसमें हमें यूजर आईडी पासवर्ड डालकर इसको लॉगिन कर लेना है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पर हमने यूजर नेम और पासवर्ड डाल दिया। अब यहाँ पर हम लॉगिन कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए आप जैसे ही एप्लीकेशन में एंटर होते हैं तो यहाँ पर हो सकता है आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा हो न्यू सर्वे का, या फिर यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आ सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके सामने एक ही ऑप्शन आ रहा है फिर दोनों ऑप्शन आ रहे हैं तो यहाँ पर आपको न्यू सर्वे का जो ऑप्शन दिख रहा है यही वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्वे का प्रोसेस कंप्लीट करना है। उसके लिए यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले सेंटर टाइप सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, सीएससी, एमपी ऑनलाइन या फिर बोथ, या फिर मतलब यहाँ पर आप सीएससी भी चलाते हैं और एमपी ऑनलाइन भी चलाते हैं तो यहाँ पर आपको बोथ का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं दोनों ही रन करता हूँ तो यहाँ पर मैं बोथ वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी तहसील सेलेक्ट कर लेना है, आपकी जो तहसील लगती है वहां से आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब क्योंकि यहाँ पर हमने बोथ वाला ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर हमको दोनों आईडी सर्च करना होगा। अगर आपने एमपी ऑनलाइन का सेलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर आप केवल एमपी ऑनलाइन की आईडी सर्च करेंगे, और आपने अगर सीएससी बस सेलेक्ट किया हुआ तो यहाँ पर आपके सामने एक ही ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको सीएससी की आईडी सर्च करना होगा। तो यहाँ पर हमने बोथ किया हुआ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्च सीएससी आईडी और यहाँ पर सर्च एमपी ऑनलाइन दोनों का ऑप्शन आ रहा है। तो सर्च करने के लिए यहाँ पर इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली अपनी आईडी डाल देना है, जो भी आपकी आईडी है वो आपको पता होगी तो वो आईडी यहाँ पर आप डाल देंगे। जैसे यहाँ पर अपनी आईडी आप सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए आपकी आईडी विजिबल होने लगी, इसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको गेट डिटेल्स का एक ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो सीएससी सेंटर या फिर एमपी ऑनलाइन है उसकी पूरी जानकारी यहाँ पर आपको डिस्प्ले करने लगेगा। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आपको एमपी ऑनलाइन की आईडी सर्च करना है, तो जो भी आपकी एमपी ऑनलाइन की आईडी है वो यहाँ पर सिंपली आप टाइप करेंगे। जैसे आपकी आईडी सामने आएगी उसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आपको गेट डिटेल्स का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो एमपी ऑनलाइन है उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको शो करने लगेगा।
आप जैसे यहाँ पर अपना सीएससी और एमपी ऑनलाइन की आईडी आप Search कर लेंगे, उसकी डिटेल्स यहाँ पर आप फाइंड कर लेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको देखिए लोकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपकी जो लोकेशन है ऑटोमेटिक यहाँ पर देखिए Search हो जाएगी। अगर Search नहीं होती तो इस पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो भी आपकी शॉप की लोकेशन होगी वो ऑटोमेटिक यहाँ पर गूगल मैप में फाइंड हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए एक ब्लू कलर का आपको टिक मिल जाएगा, जहां पर भी आपकी शॉप होगी, उस जहां पर भी आपकी शॉप लोकेटेड होगी वहां पर ये आइकन आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद सबसे लास्ट स्टेप हमारा बचता है यहाँ पर C S C M P online की फोटो आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नीचे आपको एक फोटो का आइकन दिया गया है और यहीं पर नीचे आपको दिया गया है click here to capture photo. तो इस पर क्लिक करके आपको क्या करना है, आपकी जो शॉप है उसकी फोटो आपको यहाँ पर क्लिक करके अपलोड करना होगा। ध्यान रहे यहाँ पर आपको लाइव फोटो अपलोड करना है, मतलब यहाँ पर आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो कैमरा है मोबाइल का वो चालू हो जाएगा। उसके बाद आपको अपनी शॉप के सामने खड़े हो जाना है और यहाँ पर आपको जो बोर्ड आपकी शॉप में लगा हुआ है और आपके यहाँ पर शॉप विजिबल हो रही है, इस तरह से यहाँ पर आपको फोटो क्लिक करके और फोटो यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको अपनी शॉप की फोटो क्लिक कर लेना है। उसके बाद सबसे लास्ट में यहाँ पर जैसे आप फोटो क्लिक कर लेते हैं तो आपको सेव के बटन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपसे पूछ रहा है क्या आपके द्वारा चुना गया सीएससी सेंटर एक्टिव है, तो यहाँ पर आपका अगर सेंटर चालू है तो यहाँ पर आप हाँ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो सर्वे है वो सेव हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर नीचे आपके सामने एक मैसेज आएगा, मतलब यहाँ पर हमारा जो सर्वे का काम था, यहाँ पर जो मैप आईटी में हमें रजिस्ट्रेशन करना था वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर अगर आप देखना चाहते हैं कि आपने जो सर्वे किया है वो सबमिट हुआ है फिर नहीं हुआ है, तो सिंपली यहाँ पर देखिए नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है C S C M P online existing survey. तो सिंपली इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जहां पर ये आपको देखिए दोनों का दिखा देगा। अगर आपने सीएससी का किया हुआ है या फिर एमपी ऑनलाइन का किया हुआ है या फिर दोनों का किया हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों की यहाँ पर सर्वे रिपोर्ट सबमिट हो चुकी है और किस डेट में हुई है वो भी यहाँ पर शो कर रहा है। इसका मतलब दोस्तों यहाँ पर हमारा मैप आईटी में जो हमें रजिस्ट्रेशन करना था GAM पोर्टल पर वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम जाती है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, और अगर आपका सर्वे सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है तो भी आप मुझे कमेंट करके बताना मत भूलेगा। तो फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें, जिनका भी एमपी ऑनलाइन है, सीएससी, उन तक ये वीडियो पहुंचाएं ताकि वो भी अपना GAM पोर्टल पर जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट कर सके। और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।